दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे देसी घी खाने के क्या क्या फायदे हैं। सर्दियां शुरू हो चुकी हैं, ये हम सभी जानते हैं, और इस मौसम का खान पान गर्मी के मौसम से एकदम अलग होता है। सरसों का साग, मक्के की रोटी, बाजरे की रोटी आदि कई प्रकार के व्यंजन हैं जिनका सेवन सर्दी के मौसम में खूब किया जाता है। सबसे अहम बात यह है कि इन सभी व्यंजनों का स्वाद देसी घी के बिना पूरा नहीं होता। अब प्रश्न ये है, क्या ये मामला सिर्फ स्वाद से जुड़ा है या इसका स्वास्थ्य से भी कोई लेना देना है? तो जवाब है, देसी घी सर्दी के मौसम में स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी है। गर्मी की तुलना में देसी घी का सेवन सर्दी के मौसम में ज़्यादा करना चाहिए। देसी घी को ब्रेन फूड भी कहा जाता है क्योंकि ये मस्तिष्क के लिए बेहद फायदेमंद होता है। तो आइए इसके फायदों के बारे में बात करते हैं। देसी घी में विटामिन ए होता है जो आंखों की रोशनी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। देसी घी आई प्रेशर को कंट्रोल करता है और ये ग्लूकोमा के मरीजों के लिए काफ़ी फायदेमंद है। सर्दी के मौसम में त्वचा का रूखा हो जाना आम बात है, ऐसे में देसी घी बड़ा लाभकारी है। इसमें फैटी एसिड्स होते हैं जो बेजान और रूखी त्वचा में जान डाल देते हैं। एक कटोरी में दो चम्मच घी, दो चम्मच बेसन और आवश्यकता के अनुसार पानी डालकर गाढ़ा पेस्ट बना लें। इसे अपने चेहरे पर बीस मिनट के लिए लगाएं और उसके बाद ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें। बेहतर परिणाम के लिए सप्ताह में तीन बार ये फेस पैक लगाएं। सर्दी के मौसम में कब्ज की समस्या ज्यादा होती है। यदि आप सोने से पहले एक कप गर्म दूध में दो चम्मच घी मिलाकर पिएंगे तो काफी बेहतर महसूस करेंगे। देसी घी पाचन क्रिया को ठीक रखने में काफी मददगार होता है। सर्दी में स्किन ही नहीं बल्कि सिर में भी रूसी और ड्राइनेस की समस्या ज्यादा होती है। इसका नतीजा ये होता है कि बाल ज्यादा झड़ने लगते हैं। ऐसे में अगर देसी घी से मालिश की जाए तो इससे बाल झड़ने की समस्या ठीक हो जाती है। देसी घी के सेवन से कई प्रकार के फायदे होते हैं, जैसे गाय के घी में अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो फ्री रेडिकल से लड़ता है और चेहरे की चमक बढ़ा देता है। सर्दी के मौसम में होने वाली ड्राइनेस को खत्म करता है। हार्ट ब्लॉकेज की समस्या में भी देसी घी काफी कारगर होता है। देसी घी से ब्लड और आंतों में मौजूद कोलेस्ट्रॉल कम होता है। ये गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। देसी घी में विटामिन के, डी, ई और ए पाया जाता है जो ब्लड सेल से कैल्शियम को हटाता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है। सर्दी के मौसम में एक चम्मच देसी घी तो कम से कम जरूर खाएं। इसके फायदे बहुत हैं और अगर आप गाय का देसी घी घर पर बनाने में सक्षम हैं तब तो सोने पर सुहागे वाली बात है। शरीर को स्वस्थ बनाने के लिए बड़े ही सरल और सहज हैं देसी घी से जुड़े ये उपाय जो हमने आपको बताए। यदि आप गंभीर रोगों से पीड़ित हैं तो इसकी मात्रा के बारे में विशेषज्ञ से सलाह जरूर लें। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि देसी घी हमारे लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना फायदा पहुंचाता है।
अगर आपको लगता है कि वीडियो वाकई में बहुत अच्छा है तो आप अपने अजीज़ लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और इसके साथ साथ और भी इसी तरीके के अच्छे वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।